Hello and welcome students, आपका स्वागत है हमारे चैनल study roof पर। और हम लोग डिस्कस कर रहे थे cdp की क्लास में, जहां पर मैंने आपको अपनी पिछली क्लास में बताया था कि विकास क्या होता है, वृद्धि क्या होती है, इन दोनों के बीच में समानताएं और असमानताओं पर हम लोगों ने बात की थी। वहां पर हम लोगों ने ये भी जाना था कि विकास जो होता है वो प्रगतिशील जीवन की संकल्पना होती है और वो निरंतरता तक बढ़ती रहती है। सारी चीज़ें हम लोगों ने देखी थी। उसके बाद हम लोगों ने देखा था कि विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं। वहाँ पर हम लोगों ने देखा कॉग्निटिव डेवलपमेंट क्या है, physical development, emotional development, psychological development, ये सारी चीज़ें वहाँ पर हम लोगों ने डिस्कस की थी। और आज हम लोग डिस्कस करेंगे स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट। यहाँ पर हम लोग सारी चीज़ें देखेंगे, प्री नेटल पीरियड क्या होता है, फिर चाइल्डहुड पीरियड क्या होता है, later childhood, early childhood, adolescence, ये सारी चीज़ें देखेंगे और हर एक स्टेज में अपनी कुछ विशेषताएं होती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, एक एक चीज़ को बारीकी से समझेंगे। तो अगर स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट की बात करें, ठीक है, स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट या विकास की कितनी अवस्थाएं होती हैं, इस पर हम लोग बात करते हैं। तो देखिए, विकास की अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहले तो देखिए कुछ चीज़ें होती हैं जो जर्मिनल से शुरू होती हैं, ठीक है। जब स्पर्म जाता है और स्पर्म के जाने के बाद जाइगोट फॉर्मेशन होता है, ठीक है, भ्रूण का निर्माण होता है। तो ये हमारी अवस्था चलती है 0 से 2 सप्ताह तक, ठीक। उसके बाद देखिए एम्ब्रायो बनता है, भ्रूण बनकर तैयार होता है, और एम्ब्रायो बनने की जो भी अवस्था है वो हमारी चलती है 3 से 8 हफ्ते तक, ठीक है, सप्ताह तक। और उसके बाद अगर हम लोग देखें तो पूर्ण विकसित भ्रूण या फीटल जो हमारा होता है वो हमारा फिर चलता है जन्म के समय तक, ठीक है। ये 9वें सप्ताह से जन्म के समय तक चलता है, ठीक है, जन्म के समय तक चलता रहता है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें तो यहां पर हमारा प्री नेटल पीरियड शुरू होता है, प्री नेटल पीरियड। और जो प्री नेटल पीरियड है वो हमारा 0 से, ये 0 का मतलब यहां पर है जन्म, ठीक है, 0 से 40 सप्ताह तक चलता है, ये हमारा प्री नेटल पीरियड है, ठीक है। मतलब प्रसव पूर्ण अवस्था, प्रसव से पहले की जो भी अवस्था है, ठीक है, जन्म से पूर्व की जो भी अवस्था है या प्रसव से जिसे कहते हैं, ठीक है, इसको कहा जाता है प्रसव पूर्ण अवस्था, प्रसव पूर्ण अवस्था। आप अगर इसको कैलकुलेट करके देखेंगे तो समहाउ लगभग 9 मंथ्स के करीब ये आता है। अब देखिए एग्जैक्टली 9 मंथ पे तो बहुत ही मतलब ऐसा नहीं कहा जा सकता कब पैदा हो जाए, 9 महीने पैदा नहीं, उसका अलग दिन है, ठीक है।
और लगभग 272 दिनों के आसपास का ये समय होता है, ठीक। 272 से 80, तो अगर हम कर कर देखें तो 40 × 7 लगभग 280 डेज का जो साइकिल होती है वो होती है। तो अगर प्रीनेटल यानी भ्रूण से पहले की अवस्था के बारे में, विकास के बारे में बात करें, ठीक है, जो मैंने आपको यहाँ पर बताया है, ठीक है, यहाँ पर मैंने आपको इसको एक्सपेंड कर दिया है, ठीक है, कि कैसे चीज़ें चलती हैं, ठीक है, कैसे चीज़ें चलती हैं। ये 9 सप्ताह से लगभग 40 सप्ताह तक मान लेते हैं कि अगर 40वें सप्ताह में जन्म होता है तो ये ऐसे यहाँ पर चीज़ें चलती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अगर हम लोग बात करें कि सबसे तेज विकास कहाँ पर होता है, तो देखिए सबसे तेज विकास जो है, सबसे द्रुत विकास यहीं पर होता है, सबसे द्रुत विकास यहीं पर होता है, सबसे तेज विकास यहीं पर होता है। मतलब इतनी स्पीड में चीजें बन रही होती हैं। अगर यहाँ की बात करें तो देखिए ये भी दो तरीकों से विकास चलता है। इसकी बात करें तो एक में देखिए हमारा मस्तिष्क का निर्माण होता है, ठीक है, मस्तिष्क का निर्माण होता है, हमारी रीढ़ का निर्माण होता है, ठीक है, और हृदय का निर्माण होता है, और दूसरे में देखिए अंगों का निर्माण होता है, अंगों का निर्माण होता है। उसके बाद देखिए शरीर के अन्य भागों का, जैसे हाथ पैर, इन सब का निर्माण होता है, ठीक है। तो ऐसे ऐसे अलग अलग चीज़ों से ये भी दो तरीकों में इसका विकास चलता रहता है, ठीक है। यहाँ पर पहले इस चरण में उन सारी चीज़ों का विकास होता है जिनका हमारे पास कंट्रोल नहीं रहता, या जिन्हें हम इनवॉलेंट्री कहते हैं, ठीक है, उन सारी चीज़ों का विकास होता है और इसको संस्थर विकास भी कहते हैं। और दूसरे में शरीर के समस्त अंगों का विकास होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों का विकास चलता रहता है। उसके बाद अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर सबसे तेज प्रीनेटल पीरियड में हमारा विकास होता है। उसके बाद जो अगली स्टेज हमारी आती है वो होती है इन्फेंसी की, ठीक है। उसके बाद इन्फेंसी की स्टेज हमारी होती है, ठीक है, जिसको नवजात कहते हैं हम लोग, ठीक, जिसको नवजात कहते हैं या नया जन्मा हुआ शिशु जिसे हम लोग कहते हैं। और ये देखिए नवजात की जो अवस्था होती है वो 0 से 2 साल तक चलती है, ठीक है, 0 से 2 साल तक चलती है। और यहाँ पर देखिए बच्चे जो इन्फेंस पीरियड होता है, ठीक है, जो नवजात का पीरियड होता है, यहाँ पर बच्चे, मतलब बच्चे का ज़्यादा क्या आप ये समझिए कि अभी तक वो अपने वातावरण से एक तरीके से रूबरू हो रहा होता है। अगर 0 से 2 साल की बात करें तो मतलब उसके मस्तिष्क का विकास तो इन्हीं कामों में लगा रहता है कि वो वातावरण की अपने आसपास की चीज़ों को समझता है और जो भी उसकी शरीर की क्षमताएं होती हैं उसको विकसित करता है। जैसे अगर मैं बात करूं, चलने की क्षमता का विकास करता है, हाथ पैर हिलाने डुलाने की विकास करता है, अपने गर्दन को संभालने का विकास करता है, ठीक है। क्योंकि आपको पता होगा कि बच्चे जब पैदा होते हैं तो गर्दन संभालने के लायक नहीं होते, ना ही चलने के लायक होते हैं, ना ही हाथ पैर ज़्यादा हिला पाने के लायक होते हैं, ठीक है, उनकी मालिश वगैरह की जाती है।
उसके बाद वो लोग इस अवस्था में पहुंचते हैं और नाक में दम कर देते हैं, ठीक है। तो इन सारी चीजों को देखते हैं हम लोग यहाँ पर, ये इन्फेंस पीरियड में होता है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो वो सिर्फ भाषा थोड़े बहुत टूटे फूटे अक्षर सीख पाता है और या तो मम्मा पापा जो भी कहना चाहता है वो कहने की चीजें सीख पाता है, ठीक है। उससे आगे इसका विकास नहीं हो पाता, 0 से 2 साल के बीच में इतना ही हो पाता है। बहुत सारे लोग तो बोलना भी नहीं सीख पाते सही से, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर बस इतना ही विकास होता है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें तो जो हमारी अगली स्टेज आती है, ठीक है, अगर हमारी अगली स्टेज आती है वो देखिए क्या है, यहां पर दो चीजें, एक तो अर्ली चाइल्डहुड, ठीक है, और दूसरी चीज है यहां पर लेटर चाइल्डहुड, ठीक है, लेटर चाइल्डहुड। इसको देखिए हिंदी में कहते हैं पूर्व बाल्यावस्था, ठीक है, पूर्व बाल्यावस्था, और इसको कहते हैं उत्तर बाल्यावस्था, ठीक है, इसको कहते हैं उत्तर बाल्यावस्था। देखिए क्लासेस और सेशंस जो हमारे होंगे, जो भी लेक्चर्स होंगे, थोड़ा सा लेंदी हो सकते हैं, लेकिन हम लोगों की ये कोशिश रहती है कि आपको चीज़ें समझ में आए और कोई भी चीज़ें एग्जाम के पर्पज से या आप जो भी एग्जाम देने जा रहे हैं, CTET हो, UPTET हो या सुपर टेट हो, तो उसमें सारी चीज़ें कवर हो जाएं आपकी, ठीक है। तो आप लोग मेरे साथ थोड़ा पेशेंस रखिएगा और चीज़ों को समझने की पूरी कोशिश कीजिएगा, हर एक चीज़ आपको मिलेगी, सारी चीज़ें डिलीवर की जाएंगी, ठीक है। देखिए अगर पूर्व बाल्यावस्था की बात करें तो ये हमारा चलता है 2 साल से 6 साल तक, ठीक है। और अगर उत्तर बाल्यावस्था की बात करें तो ये हमारा चलता है 7 साल से 12 वर्ष तक, ठीक है, 12 साल तक ये चलता है। अब अगर अर्ली चाइल्डहुड की बात करें, ठीक है, तो पूर्व बाल्यावस्था में देखिए इसमें क्या होता है कि बच्चे जो होते हैं ना वो प्ले ग्रुप में होते हैं। प्ले ग्रुप मतलब खेल कूद और खिलौने वगैरह इन सारी चीज़ों से खेलते हैं, ठीक है। और यहाँ पर देखिए अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर भाषा का विकास हो रहा होता है, मतलब बोलने की शैली का, भाषा का विकास का मतलब देखिए कि आप ये देखिए कि जो भी मतलब ब्रिटेन हो या यूएसए हो, कहीं पर हो, अगर बच्चा पैदा होता है तो क्या उसको ग्रामर पढ़ाई जाती है 2-3 साल में? नहीं, लेकिन फिर भी वो इंग्लिश बोल लेता है। कैसे? क्योंकि उसके आसपास के वातावरण से उसके बोलने का, उसकी भाषा का विकास हो रहा होता है। आप यही समझिए कि जो बच्चा तमिल में पैदा हुआ है उसको तमिल जन्म से ही आती है, जिसको मातृभाषा कहते हैं, तो यहाँ पर मातृभाषा का विकास हो रहा होता है, ठीक है। बच्चा कुछ ग्रामेटिकल चीज़ें नहीं जानता, वो क्या ये नहीं जानता कि व्याकरण क्या होता है उस भाषा का, लेकिन उन चीज़ों को बोलना उसे आता है, सारी चीज़ों को बोलना आता है, व्याकरण तो बाद में सीखता है, ठीक है। मतलब आप ये देखिए कि चीज़ें पहले कर रहा है, पीछे की टेक्निकलिटी बाद में सीख रहा है। लेकिन आपने इस चीज़ को ऑब्जर्व किया होगा, तो यहाँ पर भाषा का विकास होता है। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ और देखिए कि गैंग बनने से पूर्व के मित्र बनते हैं, ठीक है, गैंग बनने से पूर्व के मित्र बनते हैं। यहाँ पर देखिए गैंग बनाने वाली व्यवस्था भी यहाँ पर आती है, ठीक है, मतलब बच्चे गैंग बना लेते हैं और यही सारी चीज़ें होती है। और यहाँ पर मुख्यतः बच्चों का विकास इतना ही रहता है। अगर हम लोग प्रीनेटल यानी कि प्रसव पूर्व अवस्था को छोड़ दें, ठीक है, अगर प्रसव पूर्ण अवस्था को छोड़ दें, प्रसव से पहले की अवस्था जो हमने अभी आपको बताई थी प्रीनेटल पीरियड की, तो अगर हम लोग जन्म के बाद की अवस्थाओं में देखें तो जन्म के बाद, ठीक है, जन्म के बाद की अवस्था में, जन्म के बाद की अवस्था में, ठीक है, जन्म के बाद की अवस्था में सबसे तेज विकास इसी में होता है, सबसे तेज विकास, ठीक है। आप लोगों का नहीं पता, मतलब पहले एक ये डीएनए करके एक टॉनिक आता था, ठीक है, पाउडर वाउडर आता था, अगर आप लोगों ने ऐड देखी होगी उसमें बताता है कि बच्चे का विकास 5 वर्ष की आयु तक हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर इस स्टेज की बात करें तो 90% बच्चे का विकास हो जाता है, ठीक है, 90% बच्चे का विकास यहाँ पर हो जाता है। और अगर हम लोग जन्म के बाद की अवस्थाओं में देखें तो सबसे जल्दी विकास यहीं पर होता है, सबसे जल्दी विकास, सबसे तेज विकास, सबसे द्रुतगामी विकास यहीं पर होता है। उसके बाद लेटर चाइल्डहुड की हम लोग बात करते हैं, ठीक है, लेटर चाइल्डहुड की बात हम लोग करते हैं, कोई बात नहीं, चलने दीजिए, ये एंड कर देते हैं, ठीक है। लेटर चाइल्डहुड की अगर हम लोग बात करें तो लेटर चाइल्डहुड में हम लोग देखते हैं, लेटर चाइल्डहुड में क्या होता है, देखिए यहाँ पर बच्चे की गैंग अवस्था चालू हो जाती है। यहाँ पर क्या होता है, वो अपने जो उसके साथ के बराबर होते हैं, जो हम उम्र होते हैं, ठीक है, हम उम्र का एक घेरा बनता है, एक घेरा बनता है। उसके बाद देखिए मित्रता जीवन पर्यंत तक रहती है, मतलब इस अवस्था में जो एक बार मित्र बन जाएगा वो लास्ट टाइम तक बना रहता है। फ्रेंडशिप होने की बहुत अच्छी बॉन्डिंग रहती है यहाँ पर, कहते नहीं बचपन का मित्र है, ये सारी चीज़ें वहाँ पर रहती हैं। और देखिए यहाँ पर जो मैत्री है वो काफ़ी लंबी समय तक चलती है। और यहाँ पर देखिए बच्चों के बौद्धिक विकास की अवस्था शुरू हो जाती है, ठीक है। यहाँ पर एक तरीके से अगर हम लोग बात करें तो स्कूलिंग की अवस्था भी चालू हो जाती है, ठीक है, मतलब विद्यालय जाकर सीखने की अवस्था भी बच्चे की हो जाती है और यहाँ पर वो विद्यालय जाकर सीखने लगता है, ठीक है, विद्यालय जाकर सीखने लगता है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें कि हमारा जो ये वाला जो है लेटर चाइल्डहुड पीरियड, ये थोड़ा सा ट्रबलसम टाइप का होता है या क्लैरिटी नहीं होती है, ठीक है, क्लैरिटी नहीं होती है, स्पष्टता नहीं होती है, और यहाँ पर हम लोगों को बहुत सारी चीज़ें परेशान भी करती हैं, ठीक है। तो ये वाली अगर स्टेज की बात करें तो ये ट्रबलसम एज होती है। उसके बाद जो अगली बात हम लोग करते हैं वो है अडोलेसेंट की, ठीक है, और ये हमारी लास्ट स्टेज है। अडोलेसेंट की अगर हम बात करें, अडोलेसेंट की, तो ये देखिए ये 13 साल से 19 साल तक चलती है, ठीक है। और एक्चुअली ये है क्या, ये देखिए ये संक्रांति काल है, ये संक्रांति काल है जिसे हम लोग कहते हैं ट्रांजिशन पीरियड, ठीक है, ट्रांजिशन पीरियड इसे कहते हैं। और किस किस के बीच का ट्रांजिशन पीरियड, देखिए इधर हमारा चाइल्डहुड है जो अभी गया हुआ है, और आगे चलकर जो हम लोग देखते हैं चाइल्डहुड के आगे यहां पर हमारी अडल्ट है, अडल्टहुड, ठीक है। तो इनके बीच का जो ट्रांजिशन पीरियड होता है वो हमारा होता है एडोलेसेंट का, या जिसे हम लोग टीनेजर्स भी कहते हैं, ठीक है। तो टीन का यही काल होता है। और उसके बाद इसमें हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर जो बुरी आदतें हैं, ठीक, बुरी आदतों में घिरने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, यहाँ पर बुरी आदतों के घिरने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, ठीक है। और ये देखिए ये जो ट्रांजिशन फेज है ना, ये दो चीज़ें डिसाइड करती है। अगर यहाँ पर हम लोग देखें इस ट्रांजिशन पीरियड में अगर उसकी जो आसपास का पर्यावरण है या वातावरण है अच्छा मिल जाता है तो बालक अच्छा निकल जाता है, नहीं तो वो चूतिया टाइप निकल जाता है, ठीक है। और यहाँ पर देखें इस टाइप का चूतिया निकलेगा कि मतलब रूढ़वादिता आ जाएगी कि उसको फिर समझाना और वापस ट्रैक में लाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो यहाँ पर जो भी बदलाव होते हैं, ठीक है, मतलब इंपॉर्टेंस यहाँ पर चूतिया की नहीं, इंपॉर्टेंस यहाँ पर रूढ़वादिता की है कि यहाँ पर ये इतना रिजिड हो जाता है, चेंजेस are rigid, ठीक है, चेंजेस are rigid, कि फिर उसको वापस से इतने रिजिड चेंजेस होते हैं कि वापस से ट्रैक पे लाना बहुत मुश्किल हो जाता है, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर अगर यहाँ पर स्मोकिंग की आदत बच्चे को पड़ गई, ठीक है, आपने देखा होगा आसपास के कुछ बच्चे होते हैं पुड़िया खाते हैं, केसर हो गया, अरे विमल पान मसाला ले लो, ठीक है, तो ये सब जो खाते हैं ये इसी ट्रांजिशन फेज में उनको आदत लगती है। और एक बात यहाँ पर आदत लग जाए तो फिर उसे छुड़ाने के लिए नशा मुक्ति केंद्र भी कम पड़ जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर कोई बुरी लत पकड़ ले तो आगे चलकर छुड़ाना बहुत मुश्किल होती है, अगर शराब में लिप्त हो जाए या किसी भी तरीके में। और इस समय पर दिमाग में मतलब देखिए इतनी अवस्था, बुद्धि इतनी नहीं होती है कि वो इन सारी चीज़ों को, इन सारे एस्पेक्ट्स को समझ सके, ठीक है। इनके जो दुष्प्रभाव होते हैं वो एडोलेसेंट एज में समझ पाना उसके लिए संभव नहीं होता है।
ठीक है। तो जब उसके लिए संभव नहीं होता क्योंकि अभी उसकी पूरी तरीके से मैच्योरिटी नहीं आई होती है, ठीक है, और यहाँ पर थोड़ा कंफ्यूजन स्टेट रहता है, ठीक है, कंफ्यूजन स्टेट रहता है, बच्चा कंफ्यूज रहता है कि क्या करें और क्या ना करें, ठीक है, क्योंकि उसको ज्ञान देने वाले बहुत सारे मिल जाते हैं, उसके रिश्तेदार और ये सारी चीज़ें, क्योंकि बढ़ते आयामों में 12th पास किया, बहुत सारे दरवाजे आ गए उसके लिए खुल गए, तो यहाँ पर ज्ञान देने के लिए उसके रिश्तेदार बहुत ज़्यादा मौजूद रहते हैं। तो ये कंफ्यूजन की स्टेट पहले से होती है और वो लोग अलग अलग राय देकर इसको और कंफ्यूज कर देते हैं, और यहाँ पर अस्पष्टता बहुत ज़्यादा रहती है, ठीक है, अस्पष्टता बहुत ज़्यादा रहती, कोई क्लैरिटी नहीं होती है। यहाँ पर जो एक नोट करने वाली बात है वो ये है कि यहाँ पर आइडेंटिटी क्राइसिस रहती है, ठीक है, आइडेंटिटी क्राइसिस रहती है कि बच्चे को पहचान बनाना रहता है कि मैं कौन हूं, वो अपने आप से सवाल करता रहता है मैं कौन हूं, ठीक है, मुझे क्या करना है, जीवन का उद्देश्य मेरे क्या होना चाहिए, ठीक है, जीवन का उद्देश्य क्या होना चाहिए, और वो हमेशा अपनी पहचान को लेके क्राइसिस में ही रहता है, ठीक है, मेरी क्या पहचान है, मुझे क्या करना है, क्या नहीं करना है। और इसी पहचान की क्राइसिस में अगर कोई रिश्तेदार आके उसको अपनी पहचान दे जाता है तो समझिए कि आगे का जीवन बर्बाद, ठीक है, <laughs> आगे का जीवन बर्बाद। तो यहाँ पर बहुत ध्यान रखने वाली बात होती है, ये कंफ्यूजन की क्राइसिस होती है। और बाहरी दुनिया से यहाँ पर देखिए रूबरू हो रहा होता है बच्चा एक तरीके से, ठीक है, बाहरी दुनिया से रूबरू हो रहा होता है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए जो उसके बचपन के मित्र होते हैं, जो स्कूलिंग टाइम तक उसके साथ रहते हैं, 1 2 3 4 5 6 7 करते हैं, इंटर तक जो पढ़ते हैं, उनका साथ भी छूट जाता है, ठीक है। यहाँ पर एक चीज और ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ पर वो जो उसका ये सर्कल होता है ना, ये जो उसका फ्रेंड सर्कल है, देखिए यहाँ पर जो भी उसके मित्रों का ये सर्कल है, ठीक है, ये जो भी उसके मित्रों का सर्कल है, ये जो भी कहता है वो उन्हीं बातों को सत्य मानता है, जो भी फैंटेसी वो बोलते हैं नहीं ऐसा होता है तो उनकी बातों को सत्य मानता है, वहीं पर अमल करने लगता है, यहीं पर नए नए एक्सपेरिमेंट होने लगते हैं जिससे वो बुरी आदतों में भी पड़ सकता है। और यहाँ पर अगर अच्छी संगत मिल गई तो वो अच्छी चीज़ों को भी समझ सकता है। तो ये सारी चीज़ें लेके हम लोग चलते हैं। इसके बाद आगे हम लोग देखते हैं कि ये वाला जो काल है, ठीक है, ये आइडेंटिटी क्राइसिस का काल होता है। अगर एक बार हम लोग समाप्त करें, इसके बाद देखिए हम लोग आगे देखेंगे। अब इसके बाद वाले जो वीडियो में है देख लेते हैं कि हम लोग क्या क्या डिस्कस करेंगे इसके बाद वाले वीडियो में। इसके बाद वाले वीडियो में देखिए हम लोगों को जो डिस्कस करना है वो है कि वृद्धि और विकास, वृद्धि एवं विकास, वृद्धि और विकास को प्रभावित करने वाले कारक, ठीक है, को प्रभावित करने वाले कारक, इनके बारे में जानेंगे। और यहाँ पर अगर हम लोग इनको प्रभावित करने वाले कारकों के बारे में जानें तो देखिए यहाँ पर इनके प्रभावित करने वाले कौन कौन से कारक हो जाएंगे, ठीक है। बहुत सारे कारक हैं। एक तो देखिए हमारा हेरिडिटरी कारक हो जाएगा, हेरिडिटरी कारक हो जाएगा, जिसको हम लोग अनुवांशिक कारक भी कहते हैं, ठीक है। मान लीजिए बच्चे का पिता मंद बुद्धि का है, या बच्चे का पिता ये मान लेते हैं कि उसकी हाइट कम है, बौना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें उसको उसके परिवेश में मिलती है और इन सारी चीज़ों को लेकर उसे विकास में आगे बढ़ना पड़ता है, ठीक है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें यहाँ पर तो इंटेलिजेंस की बात आ जाती है, ठीक है, कि बच्चा कितना इंटेलिजेंट है, ठीक है। ये सारी मतलब अगर बच्चा बहुत इंटेलिजेंट है तो अगर उसको ठीक सा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं मिलता तो भी वो आगे बढ़कर चीज़ों को काम करने के ऊपर जा सकता है, ठीक है, चीज़ों को हैंडल कर सकता है। उसके बाद अगर देखें यहाँ पर तो एक बायोलॉजिकल फैक्टर भी आता है, यहाँ पर बायोलॉजिकल फैक्टर भी आता है, ठीक है। और बायोलॉजिकल फैक्टर में देखते हैं कि अगर पुरुष है या लड़की है तो दोनों में अलग अलग चीज़ों से हमारा समाज देखता है, तो यहाँ पर बायोलॉजिकल फैक्टर का भी काफ़ी महत्व हो जाता है। उसके बाद देखते हैं कि यहाँ पर एक इमोशनल फैक्टर भी आ जाता है, ठीक है। यहाँ पर चीज़ें पता चलता है कि वो इमोशनली कितना स्टेबल है, इमोशनली कितना स्टेबल होगा, और फैमिली बैकग्राउंड क्या है, इमोशनल बैकग्राउंड क्या है, ठीक है, इमोशनल बैकग्राउंड क्या है, ये भी यहाँ पर इसके कारक को प्रभाव करता है वृद्धि और विकास को। मान लीजिए कि फैमिली काफ़ी ज़्यादा इमोशनल है या बात बात पर चीज़ों को ले लेती है तो बच्चा भी होगा वो भी काफ़ी इमोशनल निकल जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर होती हैं। उसके बाद एक चीज़ और देख लेते हैं कि नेशन का भी यहाँ पर काफ़ी बड़ा रोल रहता है। जैसे अगर हम लोग बात करें यहाँ पर नेशनैलिटी की, ठीक है, नेशनैलिटी की अगर यहाँ पर बात करें, जैसे अगर हम लोग बात करते हैं कि अगर भारत को देखा जाए तो भारत वाले कहीं भी जाए, अगर मान लीजिए भारत से एक आदमी जाता है अमेरिका तो उसको चला जाने दिया जाता है, और यही अगर पाकिस्तान के प्रधानमंत्री जाते हैं तो उनको नंगा करके कपड़े उतरवा दिए जाते हैं। तो नेशनैलिटी का भी बहुत इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें देखने वाली हैं। यहाँ पर नेशनैलिटी का बहुत बड़ा फर्क पड़ता है, सिटीजनशिप का भी फर्क पड़ता है, ठीक है, सिटीजनशिप का भी फर्क पड़ता है। जैसे आपको कहा कि ये पाकिस्तानी है तो आतंकवादी बाय डिफॉल्ट हो जाता है, सिटीजनशिप की बात करें तो कपड़े अपने आप उतर जाते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको ऐसे याद रखना है इन सारी चीजों को। उसके बाद अगर हम लोग बात करें, नेशनैलिटी हो गई, और उसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर प्रेगनेंसी के टाइम पर भी, ठीक है, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी अगर बात करें, प्रेगनेंसी के समय मान लेते हैं कि महिला मदिरा का पान कर रही है, मतलब शराब पी रही है या कुछ गंदी चीज़ें कर रही है, मतलब जो भी है वो थोड़ा समाज के लिए बेहतर नहीं है, या समाज उसको निकृष्ट कर देता है, नकार देता है, तो उन सारी चीज़ों की भी जो अवधारणा है बच्चे पर बड़ा बुरा बुरा प्रभाव पड़ती है। मतलब इसीलिए कहा जाता है कि जब गर्भवती होती है महिला तो कहा जाता है गीता पढ़ो, मतलब कुछ लोग कहते हैं नाभि पढ़ो महाभारत हो जाएगी, ठीक है। मतलब अच्छी चीज़ों या श्लोकों को पढ़ने का इसीलिए कहा जाता है क्योंकि बच्चे का उस पर असर पड़ता है। तो प्रेगनेंसी के समय होने वाली घटनाएं भी उस पर काफ़ी असर डालती हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो इसके लिए कारक बच्चों के वृद्धि और विकास को प्रभावित करने के कारक होते हैं। यहाँ पर एक चीज़ और देखें कि जो राष्ट्र के लॉज हैं, ठीक है, जो लॉज हैं, जो भी नियम हैं, जो भी पॉलिसीज हैं, वो सब भी हैम्पर करती हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें अलग नहीं हैं, ये इसी में गुथी हुई हैं, ठीक है। अगर नेशनलिटी और सिटीजनशिप तो मैंने आपको बता दिया। जो नीति है, जैसे कि अगर मैं बात करूं कि किसी देश में अगर होमोसेक्सुअल को लीगलाइज किया गया है या बैन किया गया है, ठीक है, अगर ऐसे लॉज बने हैं या रेप के लिए कोई लॉज बने हैं, तो ये सारे लॉज भी उसके वृद्धि और विकास और उसकी मानसिक क्षमता को प्रभावित करते हैं, या जो नीतियां हैं, ठीक है, वो भी उसको प्रभावित करते हैं। तो यहाँ पर इन सारी चीज़ों का भी बहुत बड़ा कारक होता है। तो चलिए एक बार हम लोग समाप्त कर लेते हैं कि हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा, ठीक है। एक बार हम लोग समाप्त कर लेते हैं जल्दी से, 2 मिनट में सारी चीज़ें ख़त्म कर देते हैं। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया कि हमारा विकास क्या होता है। विकास होता है स्वतंत्रता, आत्मनिर्भरता की ओर, मतलब निर्भरता से स्वतंत्रता की ओर, ये सारी चीज़ें हमारे विकास के अंतर्गत आ जाती हैं। उसके बाद हम लोगों ने बात की कि विकास होता क्या है, कैसे होता है, किन किन कौन कौन से कारण हैं। फिर उसके बाद हम लोगों ने विकास के विभिन्न आयामों की बात की, ठीक है, विकास के आयामों की बात की। उसके बाद हम लोगों ने विकास और वृद्धि की बात की, ठीक है, विकास और वृद्धि की बात की। तो यहाँ पर अगर वृद्धि की बात की जाए तो विकास ये निरंतर रहता है, ठीक है। और ये देखिए ये गुणात्मक और संख्यात्मक दोनों होता है, संख्यात्मक दोनों होता है। फिर देखिए ये मरने तक या कब्र तक चलता है, जिसको कहते हैं जन्म से कब्र तक चलता है, जन्म से कब्र तक चलता है। उसके बाद देखें ये बहुमुखी होता है। और अगर हम लोग वृद्धि की बात करें तो यह सिर्फ संख्यात्मक होता है। और अगर यहाँ पर बात करें तो सीमित समय तक ही चलता है, ठीक है, सीमित समय तक ही चलता है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें तो देखिए यह कुछ जीवन काल के लिए नहीं है, जीवन काल में सीमित होता है। और उसके बाद अगर हम लोग बात करें तो ये एक आयामी होता है, ठीक है, एक आयामी होता है। और उसके बाद हम लोगों ने बात की कि विभिन्न स्टेजेस कौन कौन सी हमारी। तो अगर विभिन्न स्टेजेस की मैं बात करूं तो यहाँ पर देखिए प्री नेटाल स्टेज है हमारी, और ये 0 से 40 सप्ताह तक आएगी, ठीक है। और इसमें हमारा प्रसव पूर्व की अवस्था है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें इन्फेंसी की, ठीक है, तो इन्फेंसी हमारी जन्म से 2 साल तक आएगी। उसके बाद अगर हम लोग बात करें अर्ली चाइल्डहुड की, तो अर्ली चाइल्डहुड देखिए हमारा अर्ली चाइल्डहुड 2 से 6 साल तक आएगा। उसके बाद अगर हम लोग बात करें लेटर चाइल्डहुड की, ठीक है, तो लेटर चाइल्डहुड हमारा 7 से 12 साल तक आएगा। उसके बाद अगर हम लोग बात करें अडोलसेंट की, ठीक है, तो ये हमारा ट्रांजिशन फेज होता है, 13 से 19 साल तक ये चलता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हम लोगों ने देखी। उसके बाद हम लोगों ने अभी देखा कि कौन कौन से कारक इसके इस्तेमाल में सहायक होते हैं, ठीक है। तो अगर हम लोग बात करें विकास और उसकी, तो अगर इस पूरे स्फीयर को हम लोग विकास मान लेते हैं, ठीक है, तो इसमें देखिए यहाँ पर छोटा सा जगह मैच्योरिटी के लिए भी होगा, ठीक है, छोटी सी जगह ग्रोथ के लिए भी होगी, ठीक है। विकास के ये सारे भाग हैं, मैच्योरिटी हो गया, ग्रोथ हो गया, ये सारी चीज़ें जो है, ठीक है, ये सारी विकास के ही भाग हैं। विकास इन सारी चीज़ों को अपने अंदर समाहित रखता है, ठीक है। इसके बाद अगले वाले लेक्चर में हम लोग बात करेंगे कि हमारा हेरिडेटरी और एनवायरनमेंट, अनुवांशिकी और वातावरण, इनमें क्या अंतर है और ये क्या होते हैं, ठीक है, इन सारी चीज़ों को हम लोग देखेंगे। यहाँ पर देखिए एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और वो ये है कि यहाँ पर एक महान व्यक्ति थे जिन्होंने ये कहा था कि, ठीक है, यहाँ पर एक महान व्यक्ति थे जिन्होंने ये कहा था कि ये इन्होंने कहा था कि जो एडोलेसन है, ठीक है, एडोलेसन है वह तनाव एवं तूफान की अवस्था है, तूफान की अवस्था है। या किसने कहा था, तो ये देखिए ये कहा था स्टेनली हॉल ने कहा था, स्टेनली हॉल महोदय ने कहा था कि जो एडोलेसन है वो तनाव एवं तूफान की अवस्था है। इसीलिए कहा था क्योंकि यहाँ पर देखिए आइडेंटिटी क्राइसिस होती है, ठीक है, आइडेंटिटी क्राइसिस होती है, बहुत सारे प्रश्न उठ रहे होते हैं, ठीक है, और बहुत सारी चीज़ें हैं, बच्चा करता है, कहता है कि हम ये करेंगे, ये सारी चीज़ें करेंगे। तो आज के टॉपिक में हमारे इतना ही, और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें, ठीक है। और अगला जो टॉपिक हमारा होगा वो अनुवांशिकता और वातावरण के ऊपर होगा। तो thank you for watching.